ओम सिरीगनी सायनम दोस्तो एश्क्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज 21 वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 माई गुरुवार के रासी फल के बारे में की इहां दिन तुला रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग उसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंच सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा तोला राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पोजेटिव रहने वाला है दोस्तों आज आप अपने सभी कार्रों को बहुती बहतरिन तरीके से पूरा करेंगे जिस से आपकी छुपी हुई योगता वे प्रतीबा सब के सामने आएगी और मान सम्मान भी बढ़ेगा घर के शुक्षुदा सम्मंदित वस्तों की खड़ीदारी में भी आज समय व्यतीत होगा आप अपने विश्वास वेकारे चमता द्वारा इस्तितियों को और अधिक भेतर बना पाने का प्रियास करेंगे और सफलता भी हांसिल करेंगे पैत्रिक प्रॉपर्टी सम्मंदित अगर कोई मामला रुका हुआ है तो आज उस पर ध्यान केंदरित करें सफलता के योग बन रहे हैं धार्मिक संस्था के प्रती तन और मन से सहयोग देना आपको खुसी प्रदान करेगा साथी समाज में भी मान सम्मान में वरद्दी होगी अगर प्रॉपर्टी खरीदने के लिए प्रियास रथें तो आज का दिन आपके लिए काफी सुब है आज उस पर अपना ध्यान केंद्रित करें आज का दिन समाज सेवी संस्ताओं के साथ मदद में व्यतित होगा तता धर्म कर्म संबंदित कारों में आपकी रूची अधिक रहेगी युवा वर्ग अपनी मेहनत के अनुरूप सुब परिणाम मिलने से तनाव मुक्त रहेंगे अपनी पिछली गल्तियों से सीख कर आप अपने कारे सम्मंदित योजना में परीवर्त न लाएंगे जो बहतरीन साबित होंगे भाई भेनों के साथ चल रहा कोई वाद आपसी समझबूच से आज हल हो जाएगा आज अधिक तरकाम मन मुताबिक तरीके से संपन होते हुए आपको प्रतीत होंगे जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो किसी प्रिय व्यक्ति से मुलाकात खुसी और ताजगी प्रदान करेगी और आप अपने काम पर और अधिक एकागरता से ध्यान दे पाएंगे दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा दिन सिद्ध होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता हैं दोस्तो आज वैवसाइक गतिविदियां पूर्ववती ही रहेंगी मैंटिनेंस संबंदित कारों पर खर्च बढ़ सकता है इसलिए अपने बजट का ध्यान अवश्चे रखें नोकरी पेशा वैक्तियों के लिए तरक्की संबंदित आज योग बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा परंतु अपने क्रोध और जल्दवादी वाले श्वबाब पर नियन तन रखें आप किसी मुसीवत में पढ़ सकते हैं किसी महत्पपूर्ण वैक्ति के साथ भी कोई कहा सुनी होने की आज आसंका है जिससे रिस्ते में कड़वराहट आएगी दोस्तो साथी साथ दिखावे की बज़े से व्यर्थ की फिजूल खर्ची भी हो सकती है थोड़ा सावधान रहें विद्यारती अपनी पढ़ाय के परती लापरवई ना बढ़ते ह रिस्तिदार के साथ मन मुटाव जैसी इस्तिती उत्पन हो सकती है थोड़ी सी सावधानी रिस्ते को बिगाडने से बचा सकती है दोस्तों जंदबाजी में कोई भी निर्णया अपना लें किसी प्रिकार का जूटा आरोप प्रत्यारोप आप पर लग सकता है किसी बहारी व्यक्ति की सला पर ध्यान ना देकर अपनी बनाई हुई नीतियों पर ही कारे करें कुछ कारे समय पर पूरा ना होने के कारण आज तनाव रह सकता है इसलिए अपने ऊपर काम का अधिक बोज ना लें भैतर होगा कि सबसे पहले महत्बपूर्ण काम निम्टा लें आपके लि लाइफ कैसी रहने वाली हैं दोस्तो परिवारिक वातावरन आज खुस नुमा रहेगा साथी बड़े बुजुर्गों का आशिरवाद वे इश्ने परिवार पर बना रहेगा पती पतिनी के बीच किसी परिवारिक मुद्दे को लेकर कहा सुनी हो सकती है परंतु जरासी सम हो जाएगा घर परिवार तथा वेपार संबंदित सवी कारों में जीवन साथी का भरपूर शयोग रहेगा और आपसे भावनात्मक संबंद भी मजबूत होंगे परिवार के साथ मनोरंजन वे डिनर के लिए जाना यादगार पलों में सामिल होगा पती-पतिनी के संबंद में नजदी की आएंगी किसी प्रिये मित्र से मुलाकात पुरानी यादों को ताजा करेगी दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आपका वैवश्य केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तो नवीन कार्रे संबंदित आपने जो योजना बनाई हैं उस पर एकागर चित होकर काम करें आम अंदनी में आज वरदी होगी तथा आएके नए स्रोत खुलेंगे नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों के लिए भी परस्त रखें नोकरी पेशा व्यक्तियों के लिए तरक्ती संबंदित आज योग बन रहे हैं नए प्रवाबसाली संपर्क बनेंगे व्यपार से संबंदित अधिक से अधिक प्रचार करें वर्तमान परस्तितियां आज आपके पक्ष में हैं आपके सभी काम आज सफल तापूरु पूर्ण संपन होंगे मार्कटिंग संबंदित कारों में आज अधिक समय व्यतित करें तथा अपने संपर्क सूत्रों को भी मजबूत करें इनसे आपको अवस्य ही लाब की प्राप्ति होगी सरकारी शेवा में कारेकरत व्यक्तियों को अपने बहतरिन परिणाम देने से उ वैसे तो वेवसाइक गतीविदियां सुचारों रूप से आज चलती रहेंगी कारे छेत्र में हर गतीविद्धी पर नजर रखें आपकी कोई महत्पपूर्ण बात आज लीक हो सकती है इसलिए अपनी कारे प्रणाली को गुप्त तरीके से रखें आपके लिए बहतर रहेग दोस्तो आज आपका स्वास्त ठीक रहेगा आज कोई भी स्वास्त संबंदित समस्या आपको परिशान नहीं करेगी साती साथ दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो आप बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत रहोने के बाद भगवान श्री हरी विश्नु जी की मूर्ती को विदिवत विधान के साथ किसी पीले वस्तर पर इस्थापित कर चंदन और पीले फूल दोसे उसकी पूजा अर्चना बहुत इसरद्धभाव से करें इसके साथ ही प्रसाद में चने की दाल और गुड़ चाड़ाएं इसके बाद आप इस प्रसाद को बाटें जा दोस्तो ऐसा करने से भगवान श्री हरी विश्नु जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त क कामने भगवान श्री हरी विश्नु जी अवश्य ही पूर्ण करेंगे दोस्तो भगवान श्री हरी विश्नु जी का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैश्री हरी विश्नु अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें देने बाद!